Hello everyone, welcome back to this channel. आज के इस वीडियो में हम देखने जा रहे हैं class 3 में बच्चों को इंग्लिश के Grammar में object pronoun का टॉपिक कैसे समझाया जाता है, किस तरह की वर्कशीट के साथ आप बच्चों की इस टॉपिक से रिलेटेड प्रैक्टिस करा सकते हैं। सो वीडियो को पूरा एंड तक देखें। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे, हेल्पफुल लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करें। चैनल पे अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करके वीडियो अदर पेरेंट्स के साथ शेयर जरूर करें। तो object pronoun पढ़ाने से पहले बच्चों को object pronoun क्या होता है इसकी जानकारी जरूर दें, बताएं बच्चों को। जैसे देखिए, object pronoun replaces nouns that are the object of the sentence. किसी सेंटेंस में जो नाउन जो कि ऑब्जेक्ट होता है उस सेंटेंस का, उसको रिप्लेस करने के लिए जो हम प्रोनाउन यूज करते हैं उसे हम कहते हैं object pronoun. उसी के साथ बच्चों को बताएं कि an object is someone और something who receives an action. Object क्या होता है? समवन और समथिंग जो रिसीव करता है एक्शन को, वो हमारा उस सेंटेंस का ऑब्जेक्ट हो जाता है। साथ ही बच्चों को आसानी से object pronoun कैसे वो आइडेंटिफाई कर सकते हैं किसी सेंटेंस में, ये भी बताया जाता है। जैसे object pronouns always comes after the verb और प्रीपोजिशन। object pronoun हमेशा कब आता है? वर्ब या प्रीपोजिशन के बाद ही यूज होता है। तो कोई भी नाउन होना जिसमें वर्ब और प्रीपोजिशन के बाद जो नाउन होता है वो मोस्टली हमारा ऑब्जेक्ट होता है, जिसके लिए हम object pronoun का यूज करते हैं। जैसे यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल दिया है, John made a cake for Daniel. तो यहाँ पे इस सेंटेंस में हमारा ऑब्जेक्ट क्या है? तो देखिए जॉन ने केक बनाया किसके लिए? डैनियल के लिए। तो डैनियल हमारा क्या है? रिसीव कर रहा है ना, एक्शन रिसीव कर रहा है, क्योंकि केक जॉन ने डैनियल के लिए बनाया है। तो रिसीव करने वाला पर्सन कौन हो गया? डैनियल। और इसी के साथ बच्चों को याद रखना है कि object pronoun हम कब यूज करते हैं? आफ्टर वर्ब और प्रीपोजिशन। मेड हमारा क्या हो गया? मेड अ केक हमारा हो गया वर्ब। तो वर्ब के बाद जो नाउन हो गया वो हमारा क्या हो गया? डैनियल। तो इसके लिए हम यूज करेंगे object pronoun. तो प्रोनाउन हम क्या यूज करेंगे? John made a cake for him. Him use करेंगे क्योंकि ये बॉय है। तो इसीलिए यहाँ पे आपको बच्चों को याद रखने के लिए कहना है कि जब हम किसी सेंटेंस में ऑब्जेक्ट ढूंढेंगे तो हमेशा याद रखना है कि वर्ब या प्रीपोजिशन के बाद ही हमारा ऑब्जेक्ट आता है। जो रिसीव करता है एक्शन वो हमारा ऑब्जेक्ट हो जाता है, जिसके लिए हम object pronoun का यूज करते हैं। बच्चों को object pronoun में भी बच्चों को दो तरह के प्रोनाउन सिखाए जाते हैं। एक होता है सिंगुलर object pronoun और एक होता है प्लूरल object pronoun. तो सिंगुलर object pronoun में कौन-कौन से प्रोनाउन आते हैं? जैसे कि मी। मी हम कब यूज करते हैं? जब हम अपने बारे में बात करते हैं, यानी कि आई Subject को रिप्लेस करता है मी। उसी तरह से जब हम एक से ज्यादा लोगों के बात कर रहे हो ऑब्जेक्ट में, तब हम यूज करेंगे अस का। उसी तरह से यू, यू अगर आप किसी एक के भी बारे में बात करेंगे तो भी हम यू का यूज करते हैं, और एक से ज्यादा यानी कि प्लूरल ऑब्जेक्ट के लिए भी हम यू का ही यूज करेंगे। उसी के साथ हिम, हर, इट, यानी अगर कोई बॉय है तो हम हिम यूज करेंगे ऑब्जेक्ट में, गर्ल है तो हर, और अगर एनिमल या थिंग है तो इट का यूज करते हैं। और अगर प्लूरल की बात की जाए तो चाहे वो मेल हो, फीमेल हो, ऑब्जेक्ट हो या फिर कोई एनिमल हो और एक से ज्यादा हो तो हम यूज करेंगे देम object प्रोनाउन का। तो ये सारे object pronouns होते हैं जो बच्चों को सिंगुलर प्लूरल object pronouns में सिखाए जाते हैं। तो आप इस तरह से बच्चों को इसकी प्रैक्टिस कराएं और इस तरह से बच्चों को सबसे पहले आप object प्रोनाउन क्या होते हैं, कौन कौन से होते हैं, ये सिखाएं, फिर वर्कशीट स्टार्ट करें। एक बार बच्चों को जब आप object प्रोनाउन समझा दें तो बच्चों को कुछ इस तरह की वर्कशीट दें जिससे कि बच्चों की प्रैक्टिस हो पाए object प्रोनाउन से रिलेटेड। जैसे देखिए पहला क्वेश्चन है, circle the object pronouns in each sentences. तो यहाँ पे ना कई सारे सेंटेंसेस दिए गए हैं बच्चों को, जिसमें से बच्चों को ऑब्जेक्ट प्रोनाउन को आइडेंटिफाई करके सर्कल करना है। जैसे देखिए पहला सेंटेंस है sit with me at the party for him. तो यहाँ पे हमारे ऑब्जेक्ट प्रोनाउन कौन कौन से हैं सेंटेंस में, जैसे कि मी हमारा क्या है, ऑब्जेक्ट प्रोनाउन है, तो इसे हम क्या करेंगे सर्कल, और हिम, हिम भी हमारा ऑब्जेक्ट प्रोनाउन है। Same way the father sent her to practice with them. तो इस सेंटेंस में ऑब्जेक्ट प्रोनाउन कौन से हैं, हर, हर हमारा ऑब्जेक्ट प्रोनाउन है और उसी तरह से देम भी हमारा ऑब्जेक्ट प्रोनाउन है। नेक्स्ट सेंटेंस देखिए, the man sees me walking with him to school. तो यहाँ पे मी हमारा ऑब्जेक्ट प्रोनाउन हो गया और हिम हमारा ऑब्जेक्ट प्रोनाउन हो गया। उसी तरह से please watch us carry it. तो यहाँ पे सेंटेंस में ऑब्जेक्ट प्रोनाउन है अस, तो सर्कल करना है। नेक्स्ट देखिए, give the books to them. तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट प्रोनाउन क्या है, देम, तो देम को सर्कल कर देंगे। नेक्स्ट देखिए, I saw you playing with her. तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट प्रोनाउन क्या है, यू, यू हमारा ऑब्जेक्ट प्रोनाउन है और हर हमारा ऑब्जेक्ट प्रोनाउन है। तो इस तरह से ना जब बच्चों को आप ऑब्जेक्ट प्रोनाउन दें तो सबसे पहले आप इस तरह से ऑब्जेक्ट प्रोनाउन आइडेंटिफाई करने की प्रैक्टिस जरूर कराएं। Here is the next question, write the object pronoun for the underlined noun. यहाँ पे ना बच्चों को सेंटेंस दिए गए हैं, उसमें कुछ वर्ड्स को अंडरलाइन किया गया है, उन नाउन्स के लिए हम कौन सा ऑब्जेक्ट प्रोनाउन यूज करेंगे उसे बच्चों को दिए गए जगह पे लिखना है। जैसे देखिए पहला सेंटेंस है, Jiya called Seema to invite her over to her house. तो यहाँ पे इस सेंटेंस में सीमा को अंडरलाइन किया है, तो सीमा के लिए हम कौन सा ऑब्जेक्ट प्रोनाउन यूज करेंगे, सीमा क्या है, गर्ल है, और गर्ल है वो भी सिंगुलर नाउन है, तो इसके लिए हम कौन सा ऑब्जेक्ट प्रोनाउन यूज करेंगे, सिंगुलर ऑब्जेक्ट प्रोनाउन यानी कि हर, तो हम यहाँ लिखेंगे हर इस तरह से। नेक्स्ट देखिए, my mom called Billy and me in for dinner. तो यहाँ पे बिली एंड मी हमारा क्या है, अंडरलाइंड है, तो जिसके लिए हम कौन सा ऑब्जेक्ट प्रोनाउन यूज करेंगे, यहाँ पे मी इंक्लूडेड है यानी कि बिली के साथ आप भी इंक्लूडेड है, तो यहाँ पे प्लूरल ऑब्जेक्ट प्रोनाउन का यूज करेंगे, तो क्या यूज होगा, अस, तो हम यहाँ लिखेंगे अस। नेक्स्ट देखिए, we got the new CD from the music store. तो यहाँ पे द न्यू सीडी हमारा अंडरलाइंड है, तो इसके लिए हम कौन सा ऑब्जेक्ट प्रोनाउन यूज करेंगे, वी गॉट इट। इट यानी कि क्योंकि यहाँ पे सिंगुलर नाउन की बात की जा रही है ना, सिंगुलर ऑब्जेक्ट है, सिंगुलर थिंग है, इसीलिए इसके लिए हम सिंगुलर object pronoun का यूज करेंगे जो कि है It. नेक्स्ट देखिए, we will see Paul and Ryan later. तो यहाँ पे पॉल एंड रायन क्या है, अंडरलाइन है, इसके लिए हम कौन सा object pronoun यूज करेंगे, we see, we will see them, क्योंकि यहाँ पे एक से ज्यादा पर्सन की बात की जा रही है तो प्लूरल object pronoun यूज होगा, तो यहाँ पे हम यूज करेंगे देम object pronoun का। नेक्स्ट देखिए, he offered to give John a ride. तो यहाँ पे जॉन है जो कि सिंगुलर नाउन है, इसके लिए हम कौन सा object pronoun यूज करेंगे, सिंगुलर object pronoun. और यहाँ पे बॉय है जॉन, तो हम यूज करेंगे इसके लिए हिम, इस तरह से। तो इस तरह से ना बच्चों को जब आप object pronoun समझा देंगे तो इस तरह की वर्कशीट देते हुए बच्चों को आप समझा सकते हैं कि कौन सा object pronoun किस तरह के नाउन के साथ यूज किया जाता है और प्रैक्टिस करा सकते हैं। Here is the next question, circle the subject pronoun and underline the object pronoun. तो अब बच्चों को यहाँ पे वर्कशीट दी गई है जिसमें बच्चों को सेंटेंस में subject pronoun को सर्कल करना है आइडेंटिफाई करके, और उसी तरह से object pronoun को आइडेंटिफाई करके अंडरलाइन करना है। जैसे देखिए पहला सेंटेंस है this is Emma is Ethan's sister. तो यहाँ पे इस पूरे सेंटेंस में Subject और object pronoun क्या है, तो इस सेंटेंस में ना object pronoun नहीं है लेकिन subject pronoun है। कौन सा है, she. She हमारा क्या है, object pronoun है, तो इसे सर्कल कर देंगे। नेक्स्ट देखिए, Smith is afraid of snakes, they are dangerous. इस सेंटेंस में दे क्या है हमारा, दे है हमारा subject pronoun, जिसके लिए हम इसे सर्कल कर देंगे, और यहाँ पे object pronoun नहीं है तो हम इसे छोड़ देंगे। नेक्स्ट देखिए, I can not understand the puzzle, can someone help me. तो इस सेंटेंस में देखिए आई हमारा क्या हो गया, subject pronoun हो गया, क्योंकि यहाँ पे एक्शन कौन कर रहा है, आई, तो यहाँ पे ये हमारा हो गया subject pronoun, तो इसे हम सर्कल कर देंगे। और यहाँ पे can someone help me, यहाँ पे मी हमारा हो गया object pronoun, क्योंकि हम रिसीव कर रहे हैं, तो इसीलिए ये हमारा object pronoun हो गया, तो इसे हम अंडरलाइन कर देंगे। नेक्स्ट देखिए, Geeta and Aryan played so well, the school is sending them for training. तो यहाँ पे सेंटेंस में हमारा Subject या object pronoun कौन सा है, तो देखिए देम हमारा क्या है, object pronoun है, तो इसीलिए हम इसे क्या करेंगे, अंडरलाइन कर देंगे इस तरह से, और यहाँ पे कोई भी subject pronoun नहीं है तो इसे छोड़ देंगे। नेक्स्ट देखिए, Jane have you tried the new ride at the amusement park. इस सेंटेंस में यू हमारा क्या है, Subject है या object pronoun है, तो यहाँ पे जेन से पूछा जा रहा है क्या तुमने अम्यूजमेंट पार्क में न्यू राइड ट्राई किया है, तो यहाँ पे हमारा यू जो हो जा रहा है ना वो हो रहा है subject pronoun, इसीलिए इसे हम क्या करेंगे, सर्कल कर देंगे। नेक्स्ट देखिए, they are going to the play area with him. तो इस सेंटेंस में हमारा Subject क्या है, दे, दे हमारा Subject है, तो इसे हम क्या करेंगे, सर्कल कर देंगे, और हिम क्या है, हमारा object pronoun है, तो इसे हम अंडरलाइन कर देंगे। तो इस तरह से ना बच्चों को Subject और object pronoun की प्रैक्टिस आप करा सकते हैं। Now here is the next question, circle the pronoun then write if it is subject और object. तो यहाँ पे बच्चों को कुछ सेंटेंसेस दिए गए हैं जिसमें बच्चों को सर्कल करना है pronouns को और उन प्रोनाउन को आइडेंटिफाई करना है कि वो Subject है या object, जिसे दिए गए जगह पे लिखना है।
जैसे देखिए पहला है my brother gave me some chocolate. इस पूरे सेंटेंस में हमारा प्रोनाउन कहाँ पे है? मी। मी हमारा क्या है? प्रोनाउन है। अब यहाँ पे पूछा गया है Subject है या object है मी, तो मी क्या है? हमारा object pronoun है, तो हम यहाँ लिख देंगे object इस तरह से। नेक्स्ट देखिए We rode the bus to the mall. तो इस पूरे सेंटेंस में प्रोनाउन कौन सा है? We. We हमारा क्या है? प्रोनाउन है। तो We कौन सा प्रोनाउन है, Subject या object? तो ये है subject pronoun, तो हम यहाँ लिख देंगे Subject इस तरह से। नेक्स्ट देखिए Mom gave you the last slice of pizza. तो इस पूरे सेंटेंस में हमारा प्रोनाउन हो गया you, तो इसे हम क्या करेंगे, पहले सर्कल कर देंगे। अब you क्या है, हमारा Subject है या object pronoun है? You हमारा object pronoun है, क्योंकि मॉम हमारा क्या है, subject pronoun, क्योंकि मॉम दे रही है और रिसीव कौन कर रहा है, आप रिसीव कर रहे हैं, यानी कि you. So you will be object pronoun, तो हम यहाँ लिख देंगे object इस तरह से। नेक्स्ट देखिए Sara kick the ball to them. तो इस पूरे सेंटेंस में हमारा प्रोनाउन कहाँ है? देम। देम हमारा प्रोनाउन हो गया, जो कि क्या है, Subject है या object? Object pronoun, तो हम यहाँ लिख देंगे object इस तरह से। नेक्स्ट देखिए I went to the grocery store. I went to the grocery store में आई हमारा प्रोनाउन है, पहले हम सर्कल करेंगे, और आई हमारा क्या है, कौन सा प्रोनाउन, Subject या object? Subject pronoun, तो हम यहाँ लिख देंगे Subject इस तरह से। तो इस तरह से ना बच्चों को आपको सेंटेंसेस देके उसमें आइडेंटिफाई करने के लिए कह सकते हैं कि कौन सा Subject या object pronoun है। इसके प्रैक्टिस के लिए आप इस तरह की वर्कशीट बच्चों को जरूर दें। All for today's videos friends, I hope कि आपके बच्चों के लिए ये object pronoun से रिलेटेड वर्कशीट काफी हेल्पफुल रही होंगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो और बच्चों के लिए हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें। चैनल पे अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो या वर्कशीट के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.